Hello everyone, welcome to the study concept. Madhya Pradesh GK की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। mppsc और व्यापम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं इस सीरीज में लेके आया हूं, जिसका ये सैंतीसवां वीडियो है। अगले 10 प्रश्न मैं इसमें शामिल करूंगा, तो आप सभी विद्यार्थी जो कि mppsc या व्यापम के अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहें और मेरे चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट को Subscribe कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपके एक भी वीडियो स्किप नहीं होगा और वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे जो कि मध्य प्रदेश एग्जाम्स में पूछे जाते हैं एमपी जीके से। तो चलिए शुरू करता हूँ ये थर्टी सेवन्थ वीडियो, जिसमें कि अगले इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं। वीडियो पसंद आए, क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।
Hello everyone, welcome to the study concept. Study concept channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके साथ में अब Unacademy के प्लेटफॉर्म पर भी हूँ, जिसमें कि मैं रेगुलर चार क्लासेस ले रहा हूँ और उन सभी क्लासेस में मैं आपको इनवाइट करना चाहता हूँ। तो रेगुलर आप मेरे वो सारी क्लासेस Unacademy के प्लेटफॉर्म पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि स्पेशल फ्री क्लासेस हैं, जिसमें कि आप वो सारे टॉपिक, वो सारे सब्जेक्ट्स का कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम्स के लिए कर रहे हैं, जिसमें कि current affairs, indian geography, Madhya Pradesh GK, indian history, साथ ही साथ में indian polity की भी क्लास मैं वहां पर ले रहा हूं। तो आप सभी विद्यार्थी मेरे Unacademy के प्लेटफॉर्म पर जरूर आएं, जिसमें कि आप वो सभी टॉपिक कंप्लीट कर पाएंगे। उन सभी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन का जो लिंक है, उन सभी क्लासेस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ स्पेशल फ्री क्लास ज्वाइन करने के लिए आप मेरा रेफरल कोड HARDYALKUSHWAHA एंटर करके आप वो सारी क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं, जिससे कि आप प्रॉपरली वो सारी क्लासेस ज्वाइन कर पाएंगे। तो वो रेफरल कोड भी आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से आप उसको कॉपी करके अपने Unacademy के प्लेटफॉर्म के ऐप पर आप एंटर करके अनलॉक कर सकते हैं वो सारी क्लासेस जो कि आप मेरे माध्यम से देखना चाहते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट का मैं मेरे इस प्लेटफॉर्म पर बेताबी से इंतजार करूंगा, जो कि रेगुलर सुबह 9 बजे से लेकर रात में 9 बजे तक मैं लगातार ले रहा हूं। तो thank you so much. I will wait for you in Unacademy platform for cracking all the examinations. India's largest learning platform Unacademy, subscribe करें आप रेफरल कोड लगाकर, जिससे कि आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा, जो कि HARDYALKUSHWAHA, इसको लगाना ना भूलिए। mppsc 2019 की मॉक टेस्ट इंटरव्यूज की तैयारी आप कर सकते हैं। यहाँ पर लिमिटेड सीट्स अवेलेबल हैं, जिसमें कि आप from this link you can register yourself और फटाफट इसमें आप रजिस्टर करके अपने इंटरव्यूज की तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं। आप Unacademy पर फ्री में आपको लिमिटेड सिलेबस प्रोवाइड किया जाता है, वहीं प्लस में आपको unlimited syllabus, complete syllabus, unlimited mock test, PDF notes, dedicated doubt clearing sessions, MPPSC prelims और मेंस की पूरी प्रिपरेशन कराई जाती है, different batch course Madhya Pradesh exam से जुड़े हुए, साथ ही साथ 2000 से अधिक प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो कि डिफरेंट सब्जेक्ट के यहाँ पर कवर होते हैं।
Unacademy पर पढ़ने के फायदे क्या हैं? यहाँ पर आप किसी भी समय कहीं पे भी रहकर लाइव और रिकॉर्डेड सेशन से स्टडी कर सकते हैं। मल्टीपल कॉरेस्पॉन्डेंट कोर्सेज होते हैं, एकेडमिक कैलेंडर में पूरा कोर्स कंप्लीट होता है। साथ ही साथ आप यहाँ पर अनलिमिटेड क्विज स्वयं होस्ट कर सकते हैं। साथ में study material PDF format में मिलती है। Multiple live doubt clearing session भी यहाँ पे आपके कवर होते हैं। अगर आप Unacademy का subscription लेते हैं तो आपको क्या फायदे मिलेंगे? Learn from the favourite teacher through the live class, structure learning होती है, डिफरेंट बैच कोर्स, डिफरेंट एग्जाम्स के डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन जो कि लाइव क्लास में आपके कवर होते हैं। इंटरेक्शंस, पोल, कमेंट्स, क्विज के द्वारा एक ही subscription में अनलिमिटेड एक्सेस पाएंगे। सभी एजुकेटर्स का वीडियो download कर सकते हैं और पीडीएफ भी यहाँ पर download की जा सकती है। Unacademy पर अगर आप subscription लेते हैं आइकॉनिक subscription के साथ में प्लस के यूजर्स बनते हैं तो आपको यहाँ पर मल्टीपल इंटरैक्टिव डाउट सॉल्यूशंस मिलता है, जिसमें कि one to one live mentorship platform पर आप अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं मेंटर के साथ में फ़ोन कॉल्स के जरिए, जो कि 10 मिनट, 20 मिनट और 30 मिनट के फ़ोन कॉल्स होते हैं। इसमें आप अपने सारे एग्जाम से रिलेटेड डाउट्स यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। तो subscription आपको आइकॉनिक subscription मिलेंगे, then you will get multiple benefit. Unacademy पर scholarship assessment test MPPSC prelims 2021 की फ्री मॉक टेस्ट पर मिलता है, जो कि हर संडे यहाँ पर कंडक्ट होता है। मैक्सिमम स्कॉलरशिप के साथ में आप यहाँ पर Unacademy पर subscription ले पाएंगे। Unacademy पर C SAT free practice test जो कि यहाँ पर कंडक्ट होता है रोज शाम को 7 बजे थर्सडे टू सैटरडे। Unacademy पर subscription में आपको mppsc फॉरेस्ट का मेन बैच का हिंदी मीडियम ये स्टार्ट हो चुका है, जो कि subscription के बाद में आपको इसमें एक्सेस मिलेगा, जो कि 31 जनवरी को ये बैच स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि आपका mppsc, mppsc फॉरेस्ट के मेंस का सिलेबस पूरा कंप्लीट किया जा रहा है। अगला बैच टारगेटेड mppsc प्रीलिम्स का 100 डेज का बैच कोर्स, जो कि हिंदी मीडियम के लिए 1 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। इसमें भी पूरा mppsc का सिलेबस कंप्लीट हो रहा है। 8 मंथ का फाउंडेशन बैच जो कि mppsc प्रीलिम्स और मेंस के लिए हिंदी मीडियम के बैच है, जो कि 2 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा इसमें mppsc का। जनवरी और फरवरी के सारे बैचेस का आपको एक्सेस मिलेगा प्लस में, तो आप प्लस में Subscribe कीजिए, 10% का discount मिलेगा मेरा रेफरल कोड लगाने पर, जो कि HARDYALKUSHWAHA। इसको यूज करें, you will get 10% off in the admission fees. Unacademy पर जो प्लान है subscription के वो 24 महीने, 12 महीने, 6 महीने और 3 महीने के, तो किसी एक प्लान को चूज करते हुए आप अप्लाई कीजिए। रेफरल कोड 10% का discount सीधा मिलेगा और प्लस के यूजर्स बन के आप इस प्लेटफॉर्म पर कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो अभी Subscribe करें mppsc और व्यापम के एग्जाम के लिए और क्रैक करने के लिए तैयार हो यहाँ रेफरल कोड लगाकर, जिससे कि आपको 10% का discount मिलेगा। HARDYALKUSHWAHA रेफरल कोड लगाना ना भूलें और प्लस के यूजर्स बन के इस प्लेटफॉर्म पर आप कंप्लीट ऑनलाइन मीडियम में यहाँ पर कंप्लीट प्रिपरेशंस कर
लीजिए, पहला क्वेश्चन आ गया Madhya Pradesh GK का। मध्य प्रदेश के पश्चिमी भूभाग में मालवा स्थित पठार पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है?
पाएंगे।
तो इसका जो सही विकल्प है काली मृदा, ब्लैक सॉइल पाई जाती है मालवा के पठार पे। अगर काली मिट्टी की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में के 47% एरिया में काली मिट्टी पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के मालवा के पठार से उद्गमित होकर उत्तर और उत्तर पूर्व तक प्रवाहित होने वाली अधिकांश नदी किस नदी में जाके मिल जाती है? तो इसका सही उत्तर है यमुना। यमुना नदी तंत्र में जाकर मिल जाती है, यमुना की ये सहायक नदी होती है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की किस पठार को नदियों का मायका कहा जाता है? तो इसका सही विकल्प है मालवा का पठार। मालवा के पठार को नदियों का मायका कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में मालवा के पठार का ढाल किस दिशा की ओर है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है उत्तर पूर्व की दिशा की ओर, नॉर्थ ईस्ट की ओर इसका पूरा फ्लो और ढाल है। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में मालवा का पठार का मध्य भाग से कौन सी रेखा होकर गुजरती है? तो इसका जो सही विकल्प है कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसको कि 23 एंड हाफ कहते हैं, जो कि मध्य प्रदेश को बिल्कुल बीच से काटती है और मध्य प्रदेश के 14 जिले से होकर ये गुजरती है। अगला प्रश्न, मालवा का पठार नर्मदा नदी के अतिरिक्त किस नदी के मध्य का जलभाजक का कार्य करता है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है चंबल नदी। चंबल नदी is the correct answer, जो कि मध्य प्रदेश में इंदौर के पास में जो तहसील है महू, इंदौर में, इंदौर जिले में, वहां से जाना पावा, जाना पावा की पहाड़ी से इसका उद्गम हुआ है। अगला क्वेश्चन, मालवा के पठार का सबसे गर्म माह कौन सा होता है? तो इसका सही विकल्प है मई। मई का जो महीना होता है वो सबसे ज्यादा गर्म होता है मालवा के पठार का। अगला प्रश्न, मालवा के पठार के उत्तर पश्चिम में कौन सी पहाड़ियां हैं? तो इसका सही विकल्प है अरावली की पहाड़ियां, अरावली हिल्स, जो कि उत्तर पश्चिम में स्थित है, जो कि पृथ्वी की सबसे पुरानी पहाड़ियों में से एक कहलाती है अरावली की पहाड़ी। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में लावा के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसका जो सही विकल्प है मालवा का पठार। मालवा के पठार में जो पूरा प्लेटू है वो लावा के उद्गर से, ज्वालामुखी के लावा के उद्गर से पूरा निर्मित हुआ है। तो बी विकल्प इज द करेक्ट आंसर. अगला क्वेश्चन, फयान ने किस पठार की जलवायु को विश्व की श्रेष्ठ जलवायु कहा है? तो इसका सही उत्तर है मालवा के पठार को श्रेष्ठ जलवायु कहा है। ये थे 10 प्रश्न जो कि मैं आपके सामने लेके आया। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और लगातार इस तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप मेरी सीरीज के साथ में जुड़े रहें। मेरा चैनल को ऑल नोटिफिकेशन के साथ में Subscribe कर लें, जिससे आपकी एक भी वीडियो स्किप नहीं होंगे और लगातार वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो इसी के साथ अपना ये प्रश्न का दसवां, दस प्रश्नों का ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो लेकर फिर मैं आपके सामने हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।